सुप्रभात बच्चों, संत तुकाराम स्कूल से मैं Archana Shelke आप सभी का स्वागत है। आज और एक बार हम ग्रामर का एक नया हिस्सा देखने वाले हैं। चलिए स्क्रीन पर आपके लिए एक उदाहरण है, देखो। बिट्टू राम आम दिया, बिट्टू धन्यवाद दिया, राम भी बिट्टू मिठाई दी। कुछ अजीब लग रहा है, थोड़ा अलग लग रहा है वाक्य सुनते समय, है ना? ये उदाहरण तो मैंने आपके सामने रखे, लेकिन ये सुनने में थोड़े अलग लग रहे। क्यों लग रहे? क्योंकि इन वाक्यों में कुछ तो नहीं है, और ये क्या नहीं है ये हमें आज देखना है, और उनका वाक्यों में क्या महत्व है इसके बारे में भी हमें जानना है। तो चलिए ये जो वाक्य में छूट गया है उसके बारे में और थोड़ा जानते हैं। चलिए मैं यही वाक्य आपको दोबारा सुनाती हूँ। देखो, बिट्टू ने राम को आम दिया, राम ने बिट्टू को धन्यवाद कहा, राम ने भी बिट्टू को मिठाई दी। देखो वही वाक्य अभी आपको सुनने में अच्छा लग रहा है, है कि नहीं? यानी अजीब नहीं लग रहा है। जो वाक्य हम हर रोज सुनते हैं उसी प्रकार के वाक्य लग रहे हैं, लेकिन पहला वाक्य सुनने में थोड़ा अलग लग रहा था। तो ये क्यों हुआ? देखो, बिट्टू ने, फिर बिट्टू को, ये ने को जो पहले वाक्य में नहीं था इन वाक्यों में हमें दिखाई दे रहा है। तो ये क्या है, इन्हें क्या कहते हैं? तो इन्हें कारक कहा जाता है। कारक जो कि वाक्य में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, जिनके बगैर वाक्य अधूरे लगते हैं, सुनने में अजीब लगते हैं। तो इन कारक से संबंधित हमें थोड़ी जानकारी आज हासिल करनी है। कारक किसे कहते हैं, कारक के प्रकार कितने हैं, ये हमें आज जानना है। तो सबसे पहले हमें क्या जानना होगा कि कारक की परिभाषा, यानी कारक किसे कहते हैं। तो देखो यहाँ पर आपको कारक की परिभाषा दिखाई दे रही है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से या क्रियापद से संबंध का पता चलता है उसे तो क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रियापद से संबंध का पता चलता है उसे कारक कहते हैं। ठीक है, चलो इस परिभाषा को हम अलग-अलग उदाहरणों द्वारा समझेंगे। देखो यहाँ पर आपको एक उदाहरण दिखाई दे रहा है, दिख रहा है सबको? पिताजी माँ के लिए साड़ी लाए। एक छोटा सा वाक्य है आपके सामने, पिताजी माँ के लिए साड़ी लाए। यहाँ पर संज्ञा क्या है? पिताजी और माँ। संज्ञा तो पता है आपको, है कि नहीं? तो संज्ञा है पिताजी और माँ, और क्रियापद है लाए। लाना, चलना, खाना, दौड़ना, ये क्या है? क्रियाएं हैं, है कि नहीं? तो ये क्रियापद है। तो संज्ञा और क्रियापद इन दोनों को जोड़ने का काम जिसने किया है उसे कहा जाता है कारक।
समझ में आया? यानी पिताजी और माँ, ये जो संज्ञा है और यहाँ पर क्रियापद है लाना, साड़ी लाने का काम किया है, तो इन दोनों को जोड़ने का काम जिसने किया है वो है के लिए। और इसके लिए को ही क्या कहते हैं? कारक कहते हैं। तो ये हो गई आपकी कारक की परिभाषा। कारक किसे कहते हैं? तो कारक कौन कौन से है, देखो नीचे मैंने दिया है आपको, ने, का, की, के, से, के लिए, पर, में, अरे, ये अलग अलग कारक है जो वाक्यों में आते हैं और जिनके बगैर वाक्य हमें अधूरे लगते हैं। वो वहाँ पर वाक्य में होने ज़रूरी है, नहीं तो हमें वाक्य जैसे मैंने पहले आपको बताया उस प्रकार अजीब लगता है, है कि नहीं? तो चलिए कारक के कौन कौन से प्रकार हैं हम देखेंगे। देखो आपके सामने है कारक के प्रकार। कितने प्रकार है? आठ। याद रखिए कारक के आठ प्रकार है। सबसे पहला है कर्ता कारक, फिर है कर्म कारक, संप्रदान कारक, करण कारक, संबोधन कारक, फिर है अपादान कारक, फिर संबंध कारक और अधिकरण कारक। तो ये आठ प्रकार हमें आज देखने हैं। तो चलिए जो भी आठ प्रकार है उनमें से चार प्रकार हम आज देखेंगे और बाकी के हम कल देखेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे कर्ता कारक। यानी कारक वाक्य में आता है लेकिन उसके भी अलग-अलग नाम होते हैं। तो ये कर्ता कारक होता है ने, ठीक है। तो उदाहरण देखो यहाँ पर, मीना ने सितार बजाया। तो यहाँ पर अगर ऐसा होता मीना सितार बजाया, कैसे लगता वाक्य? तो इसलिए कारक का कितना महत्व है, यानी वाक्य में अगर कारक नहीं है वाक्य हमारा अधूरा लगता है। तो इसलिए मीना ने सितार बजाया, ने लगाने के बाद क्या होगा, वाक्य पूरा होगा। अभी यहाँ पे कर्ता कारक क्यों कहते हैं उसको? क्योंकि मीना ये जो कर्ता है, कर्ता यानी सितार जिसके द्वारा बजाया गया है वो है मीना। तो इस मीना के बाद ने लगा है, तो कर्ता के बाद ने लगाया लगा लगाया है और इसीलिए उसको क्या कहते हैं, कर्ता कारक कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? यानी कर्ता के बाद जो कारक लगाया जाता है उसे कहा जाता है कर्ता कारक। तो चलिए दूसरा प्रकार हम देखेंगे, कर्म कारक। आपको पता होगा वाक्य में कर्ता, कर्म, क्रियापद, इनसे वाक्य हमारा पूरा होता है, है कि नहीं? तो कर्म भी होता है वाक्य में। पहले वाक्य में कर्म नहीं था लेकिन यहाँ पर है। कर्म क्या है? देखो अभी दूसरा वाक्य देखने के बाद आपको समझ में आएगा क्या है वाक्य। मीरा ने गाय को चारा खिलाया। मीरा ने गाय को चारा खिलाया। कर्ता कौन सा है यहाँ पर? मीरा। गाय कर्म, और बाद में यहाँ पर क्रियापद है खिलाया। तो यहाँ पर कर्म के बाद जो कारक लगा है वो कौन सा है? को। देखो आप अगर को निकाल दो तो कैसे बनेगा वाक्य, वो भी देखो आप। मीरा गाय चारा खिलाया, कैसे लगेगा? नहीं, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, अजीब लग रहा है, अधूरा लग रहा है, है कि नहीं? तो इसीलिए मीरा कर्ता के बाद भी नहीं लगा है, कर्म के बाद को लगा है, और ये दोनों भी क्या है? कारक है। तो को जो लगा है वो कर्म के बाद आया हुआ कारक है, इसलिए उसे क्या कहा जाता है? कर्म कारक कहा जाता है। तो चलिए अगला प्रकार हम देखेंगे, करण कारक। करण कारक है से। उदाहरण देखो, बच्चे बस से यात्रा करते हैं, बस द्वारा यानी बस में बैठकर यात्रा कर रहे हैं, तो ये करण कारक। अभी से ये जो कारक है दोबारा आता है, उसकी पुनरावृत्ति होती है, जैसे अपादान कारक में भी से है, तो आप कहेंगे यहाँ पर कि से अपादान कारक कारक भी है, और अभी अभी हमने जो देखा वहाँ पे भी आता है करण कारक में, तो ये पहचानेंगे कैसे? तो बहुत आसान है कैसे पहचानना है। अपादान कारक इसमें जो से आता है या ये जो उदाहरण है, तो जो उदाहरण आता है उससे अलग होने की क्रिया यहाँ पर दर्शाई जाती है। जैसे देखो उदाहरण, पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं, पेड़ से अलग होने की क्रिया, पेड़ से पत्ते अलग हो रहे, तो ये दर्शाने के लिए जिस कारक का इस्तेमाल किया जाता है वो होता है अपादान कारक। और यहाँ पर पहला हमने जो देखा था करण कारक, वो है उसके द्वारा होने की क्रिया दर्शाता है, यानी बस में बैठकर उसके द्वारा, यानी बस में बैठकर बच्चे आ रहे हैं, तो ये वहाँ पे करण कारक में से इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर पेड़ से पत्ते गिर रहे हैं, यानी पेड़ से अलग होने की क्रिया दर्शाई जा रही है। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आज चार प्रकार देखे हैं। कल हम देखेंगे बाकी के चार प्रकार जो कारक के बचे हैं और जानेंगे वो कौन से कारक हैं, कहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं। ठीक है, तो तब तक के लिए धन्यवाद।